हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम वीडियो या ऑडियो को सेपरेट लेके आते हैं। ये वीडियो हमने इंपोर्ट कर ली है। यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना है, इसको डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक का जैसे ही आप करते हैं तो आपकी ये टू विंडो में इस साइड लेफ्ट हैंड साइड पे शो करने लग जाएगी आपकी वीडियो क्लिप। अब वीडियो क्लिप को आपने अगर यहाँ पे डायरेक्ट ट्रैक करना है, यहाँ पे इस टाइम लाइन पे लाना है, तो यहाँ पे जाने के बाद में आपके पास में एक वीडियो पॉइंट होता है और एक ऑडियो पॉइंट होता है, जिसको मैं ऑफ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे जब आप ऑडियो वीडियो पॉइंट को ऑफ कर देते हैं तो यहाँ से आपने कुछ नहीं करना है, इसको उठाना है और यहाँ पे जब इस आप इस पॉइंट पे यहाँ पे क्लिक करते हैं, ये देखिए, तो यहाँ पे सिंपली आपकी ऑडियो आ गई है। अब ऑडियो को हम डिलीट कर देते हैं, बाय चांस हमने वीडियो लानी है तो ये देखिए सिर्फ एक पॉइंट का फ़र्क होता है, ये देखिए इस टाइप से। यहाँ पे आने के बाद में टाइमलाइन पे सिंपली आपने इसको छोड़ देना है इस टाइप से, ये देखिए अब क्या है, आपकी वीडियो आ गई है। ये देखिए ऑडियो इसके बीच से बिल्कुल अलग हो गई है। और अगर आप इस वीडियो और ऑडियो क्लिप को एक साथ ऑन कर देते हैं तो जब आप यहाँ पे इस वीडियो को इस टाइप से यहाँ पे ड्रैग करेंगे तो ये दोनों ऑडियो और वीडियो आपकी एक साथ आ जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए आपकी वीडियो और ऑडियो एक साथ आ गई हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा ऑडियो और वीडियो को सेपरेट लाने का यूज। आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और tutorial. Please keep watching my tutorial on the YouTube channel.